हेलो एब्रीवन, मेरा नाम है उजमा अली शेक और यह मेना पहला यूटूब वीडियो है यहां मैं आपको कुछ ऐसी यूनीक एंड सिंपल रेसिपेज शेयर करूँगी जो एजी लिए आप अपने घर पे बना सकते हैं जो आपको आपके फैमिली एंड फ्रेंड्स को ज़रूर परसंद आएंगी क्यों ने सफर के शरवात मीठे से की जाए आज मैं आपके साथ शेयर कर दी हूँ एक बहुत ही यूनीक इंट्रेस्टिंग एंड माउथ वाटरिंग रेसिपी जिसका नाम है एगलेस एपल मॉफिन जैसा कि हम देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट और स्पॉंजी बने हैं वो भी बिना अंडे की यकीन नहीं होता ना हम इसे तोड़की भी दिखाते हैं हम दूसरा माफिन भी चेक करते हैं इसकी स्मेल इतनी अच्छी आ रही है कि मुझे ऐसा लग रहा है मैं इसे अभी खालू आप भी इसे आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं ये इतना सॉफ्ट बना है कि लग रहा है कि बेकरी से मंगव चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडियन्स आधा कप मैदा आधा कप शुगर पाउडर शकर को मिक्से में पीसकर यूज कर सकते हैं एक चम्मज बटर दो चम्मज ब्राउन शुगर यह ऑप्शनल है आधा चम्मज बेकिंग पाउडर एक चुटकी बेकिंग सोडा दो चम्मज कुकिंग ओईल जिसमें फ्लेवर ना हो दो चम्मज नॉर्मल दही एक चुटकी सिनेमन पाउडर मिल्क तीन से चार चम्मज और एक मीडियम साइस का एपल अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड बेल आइकॉन को भी दबाईए ताकि आपको और इंट्रेस्टिंग रसिपी की नोटिफिकेशन आगी मिलती रहे एंड प्लीज ऑल्सो लाइक कमेंड एंड शे दो चमच ब्राउन शुगर ब्राउन शुगर से इसका टेक्स्चर भी अच्छा होता है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और वन टीस्पून मैदा इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करके साइड में रख लेंगे अब एक बॉल में हम मैदा, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को चान लेंगे अच्छी तरह से और इससे अलग रख देंगे अब एक दूसरे बॉल में हम दही लेंगे इसका अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लमस न रही अब हम इसमें oil आट करेंगे और अच्छी तरह से mix करेंगे अब sugar powder आट करेंगे और 5 मिन तक अच्छी तरह से mix करेंगे आप चाहें तो इससे blend भी कर सकते हैं इसकी consistency इस तरह से होनी चाहिए अब हम इसमें हमारे चाने हुई dry ingredients mix करेंगे इसे थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए अब हम इसमें बाकी बचा हुआ सारा मिक्शर एट करेंगे और मिक्स कर देंगे देखी अभी ये कितना थिक है इसमें हम अभी मिल्क एट करेंगे मिल्क थोड़ा थोड़ा करके अड़ करना है हम अगर एक साथ पूरा मिल्क आड़ कर लेंगे तो हो सकता है हमारा जो बैटर है वो लिक्विडी हो जाए और इससे होगा क्या? इससे हमारे जो मफिन्स है वो अंदर से कच्छे ही रह जाएंगे इसके लिए हमें थोड़ा थोड़ा मिल्क आड़ करना है मैंने इसमें लगबग 3-4 टी स्पून मिल्क आड़ किया है हमें इसे धीरे धीरे करके मिक्स करना है अब इसमें हम हमारा ग्रेट किया हुआ एपल डालेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे थोड़ा milk और add करेंगे इसकी consistency इस तरह होनी चाहिए और cinnamon इसे इसकी smell बहुत अच्छी आती है यह है cupcake tray और यह है paper cupcake moon जो market में easily available होते है इसे हम इस तरह से रखेंगे और हमारे batter को 3-4 cover तक फूल करेंगे इस तरह से बाकी बचा हुआ batter भी हम डाल करेंगे इसे हम अच्छी तरह से tap करेंगे तक इसमें कोई air prevalence ना हो अब इसमें हम हमारा apple डालेंगे जो हमने brown sugar और मैदा और butter add करके बनाया था हमने हमारे oven को 170 degree पर 10 minute के लिए pre-hit करने रख दिया है बाकी बचे हुए muffins में हम ओपर से brown sugar अट करेंगे इसका color और texture बहुत अच्छा आता है अब हम microwave को 170 degree temperature पर 20 minute के लिए set करेंगे हम lower rack रखेंगे microwave हमारा microwave पहले से ही pre-heated है जिसे हमने 10 minute pre-hit किया था अब इसमें हम हमारा muffin stray रखेंगे इसे बन करेंगे और on करतेंगे अब हमारे oven करेंगे चलिए देखते हैं हमारे muffins ready है या नहीं ये पक कर पूरी तरीके से तयार है हमारे muffins पिल्कुल ready है चलिए देखते हैं ये कैसे बने है देखिए ये कितने soft और spongy बने है वो भी बिना अंडे की यकीन नहीं होता न चलिए देखते हैं में सब्स चलिए, हम दूसरा मॉफिन्स भी चेक करते हैं यह इतना सॉप्ट है, ऐसा लग रहा है जैसे पेकरी से मंगवाया है और इसकी स्मेल इतनी अच्छी आ रही है कि मुझे ऐसा लग रहा है मैं इसे अभी ही खा ले आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि यह आपको कैसी लगी प्लीज शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल विट यूर फ्रेंड्स और फैमिली और जल्द ही मिलते हैं एक नई और इंट्रेसिंग रेसिपी के साथ तो तेग केर और स्टेसिप थाइए थैक यह वाचीक वाचीं